सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग करेंगे अपना practice set number twelfth GK+Science का, जो हम लोग रेगुलर बेसिस पे प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं अपने कोस्ट गार्ड, एयरफोर्स और नेवी एग्जाम के लिए। और बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि क्या सर जो आप प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं, क्या हमारी कोस्ट गार्ड का जो अपकमिंग एग्जाम है नाविक और डीबी और जीडी के लिए, उसमें क्या ये सफिशिएंट रहेगा या फिर हमें कुछ और अलग से करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो बिल्कुल अगर आप सिंपल कैलकुलेशन करो, प्रैक्टिस सेट नंबर ट्वेल्थ है ये, ठीक है। हम लोग हर प्रैक्टिस सेट में ट्वेंटी क्वेश्चंस करते हैं, तो उस हिसाब से हमारे टू फोर्टी क्वेश्चंस हो जाएंगे। लेकिन आपको हर क्वेश्चन में आपने नोटिस किया होगा कम से कम मिनिमम आपको three to four extra facts मैं आपको देता ही देता हूँ, ठीक है। तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं हमारे एट हंड्रेड, नाइन हंड्रेड या फिर थाउजेंड भी चलो मान लेते हैं, हज़ार हमारे फैक्ट्स कहीं ना कहीं कवर हो गए होंगे। अगर आप इसको, क्योंकि हमारा जो एग्ज़ाम होगा कहीं मिड मार्च या फिर एंड मार्च में होगा, रेगुलर बेसिस पे अगर आप इसको करते रहते हो, उसके नोट्स बनाते चलते हो, जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पे बना बताता हूँ मैं, आपको कोई भी अलग से बुक परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ल्यूसेंट आपको टच करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी, चाहे वो जीके हो या फिर साइंस हो। और नोट्स किन चीज़ों के बनाने, एक तो सिंपल जो भी चीज़ आपको यहाँ पे नहीं आती या फिर जो मैं आपको ये बताता हूँ कि ये एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंस रखती हैं, उन चीज़ों को अपने नोट्स में ऐड करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है पॉलिटी से, और हर क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करें, नहीं आता है माथा भिड़ाएं, क्या हो सकता है। यहाँ नेगेटिव मार्किंग थोड़ी ना चल रही है कि अगर नहीं बताओगे तो फिर कुछ तुमसे छीन लिया जाएगा। तो यहाँ पे जितना जो भी गेस कर सकते हो बिल्कुल करो। ये आपका पेपर अटेम्प्ट करने, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की स्ट्रैटेजी को इम्प्रूव करेगा, ठीक है। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Who was the first speaker of Lok Sabha? Meira Kumar, Om Birla, J V, यहाँ पे कर लो जी वी मावलंकर, ठीक है, जी वी मावलंकर या फिर सरोजिनी नायडू। सही आंसर होगा इसका option number C, Ganesh Vasudev Mavalankar यानी जी वी मावलंकर पहले स्पीकर थे लोकसभा के। मीरा कुमार की बात करें, मीरा कुमारी की, तो ये फर्स्ट विमेन स्पीकर थी लोकसभा की। ओम बिरला की बात करें, ये करंट स्पीकर है लोकसभा के, यानी कि मौजूदा समय में। और सरोजिनी नायडू जी की बात करें, ये हमारे पहली फीमेल गवर्नर थी हमारे कंट्री की है। कौन से स्टेट की गवर्नर बनी थी? यूपी की। बाकी फैक्ट आप इस स्लाइड में देख सकते हो और ये सारी पूरी पीडीएफ आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसको वीडियो पॉज करके आप आराम से पढ़ सकते हो। अगला है हमारा, भारत का संविधान कब लागू किया गया? When was the constitution of India implemented? 26 January 1947, 1950, 15 अगस्त 1947 या फिर 14 अगस्त 1950। तो कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बन के तैयार हुआ था, या फिर बोल सकते हैं हमने एडॉप्ट किया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नोट करो इसको तुरंत, ठीक है। इस तारीख को हमने अडॉप्ट किया था, लेकिन इम्प्लीमेंट कब हुआ था? When did it came to force? तो ये था 26 जनवरी 1950। दोनों डेट्स में अंतर पता होना चाहिए। इस दिन हमने अडॉप्ट किया और इस दिन इम्प्लीमेंट किया। फॉर एग्जांपल जैसे कि हम इस दिन टीवी हमने ख़रीदा और इस दिन हमने टीवी लगा के देखना चालू किया, ऐसे आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। और ये मैंने अभी 26 नवंबर 1914 लिखा ना, तो 26 नवंबर को हम संविधान दिवस यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। और हमारे संविधान बनाया किसने था? कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया था, संविधान सभा ने बनाया था। ये कब फॉर्म हुई थी? ये 6 दिसंबर 1946 को फॉर्म हुई थी, 6 दिसंबर 1947। इसके पहले अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा टेम्परेरी चेयरमैन थे इसके। फिर स्थायी सद, अ, इस स्थायी अध्यक्ष बने राजेंद्र प्रसाद। तो टेम्परेरी चेयरमैन सच्चिदानंद सिन्हा और परमानेंट चेयरमैन राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। और इसमें एक इंपॉर्टेंट कमेटी बनी थी, ड्राफ्टिंग कमेटी, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में मसौदा समिति। इसके चेयरमैन कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसके चेयरमैन थे, ठीक है। और जब आर्टिकल बना, सॉरी कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो इसमें 12 अनुसूची यानी और 395 अनुच्छेद, अनुसूची तो 12 नहीं, अ, होंगी, अनुसूची इसमें 8, यहाँ पे 8 शेड्यूल थे और 4 बाद में अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किए गए थे, संशोधन के थ्रू जोड़े गए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? Where is Vivekananda rock memorial located? New Delhi, Kolkata, Banaras या फिर कन्याकुमारी। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है। विवेकानंद कहाँ से बिलोंग करते थे? कोलकाता से, है ना। लेकिन कोलकाता इसका आंसर नहीं है। ऑप्शन नंबर डी कन्याकुमारी इसका आंसर होगा। क्यों कन्याकुमारी होगा? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि उसी रॉक में वहीं पे विवेकानंद जी को एनलाइटनमेंट प्राप्त हुई थी। एनलाइटनमेंट मतलब कि एक तरह से आत्मशक्ति आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी कन्याकुमारी कहाँ पड़ता है ये? तमिलनाडु में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाकी आप फैक्ट देख सकते हो इसके, इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग। अगला क्वेश्चन हमारा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? Who founded the Ramakrishna Mission? Dayanand Saraswati, Bal Gangadhar Tilak, Madan Mohan Malviya, फिर स्वामी विवेकानंद। तो सही आंसर होगा स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। कब की? 1 मई, फर्स्ट मई 1897 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? परमानेंट हेडक्वार्टर ये बेलूर, बेलूर मठ, ठीक है, कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में, ठीक है। अपने गुरु के नाम पे इन्होंने बनाया था, जिनका नाम था रामकृष्ण परमहंस, इनके गुरु का नाम था, उन्हीं को डेडिकेट किया था, ये रामकृष्ण मिशन बनाया था। स्वामी दयानंद सरस्वती की बात करें, उन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी 1875 में, 1875 में, और इन्होंने एक नारा दिया था, गो बैक टू वेदास, वेदों की ओर लौटो, ठीक है। वेदों को बहुत ही अच्छा मानते थे, पुराणों को क्रिटिसाइज़ करते थे। बाल गंगाधर तिलक की बात करें तो इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की थी 1916 में। दो न्यूज़पेपर पब्लिश किए थे उन्होंने, एक का नाम था मराठा, मराठा, ठीक है, जो कि इंग्लिश में था, और एक था केसरी, ये मराठी में था। मराठा मराठी में नहीं था, केसरी मराठी में था, मराठा इंग्लिश में था। याद हो गया।
और कोई ऑप्शन है? हाँ, मदन मोहन मालवीय। इनके रिगार्डिंग फैक्ट याद रख लो कि इन्होंने हिंदू महासभा की स्थापना की, कब? 1915 में। ठीक, आगे बढ़ते हैं। बाकी हाँ, फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कहाँ स्थित है? Where is the central pollution central board located? Dehradun, New Delhi, Chennai या फिर कोलकाता। सही आंसर होगा इसका option number B, New Delhi. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बाकी देख सकते हो वन अनुसंधान व शिक्षण परिषद देहरादून में है, राष्ट्रीय विज्ञान और औद्योगिकी संस्थान फरीदाबाद में, पर्यावरण शिक्षा केंद्र अहमदाबाद में है। अगला क्वेश्चन है, 2021 एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की गई थी? Where was the 2021 Asian boxing championship held? India, Australia, Japan या फिर दुबई? ये हुई थी दुबई में, ऑप्शन नंबर डी। इंडिया से अगर बात करें तो दो, देखो मेन और विमेन दोनों का हुआ था, तो मेन में आपसे हो सकता है पूछ ले, मेन में दो सिल्वर मेडल आए थे, एक जीता था अमित पंघाल ने और दूसरा शिव थापा ने, शिव थापा। ठीक है, दोनों नाम याद रख लेना, आपके एग्जाम में ऐसे पूछेगा वो कि इनका संबंध किस खेल से है। ठीक है, और ये तो आपको पता ही चल गया कि 2021 का एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप कहाँ हुआ? दुबई में हुआ। अगला क्वेश्चन है सेवन्थ नंबर, भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? Which is the highest river dam in India? Tehri dam, Hirakud dam, Bhakra dam या फिर सरदार सरोवर डैम? बताइए। सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए, सबसे जो हाईएस्ट डैम है, ऊंचा बांध, वो टिहरी डैम है। किस नदी पे है? ये भागीरथी नदी पे है। ठीक है, किसमें? भागीरथी में। बात करें हीराकुड की तो ये इंडिया के सबसे, इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट लंबा बांध है, लॉन्गेस्ट डैम है। कौन सी नदी पे है? महानदी पे है। किस राज्य में है? उड़ीसा में है। ठीक है, और ये तो हो गई लॉन्गेस्ट। ये जो भाखड़ा नंगल डैम दिया है ये है लार्जेस्ट डैम, ठीक है, सबसे बड़ा। और किस रिवर पे है ये? सतलज नदी पे है। ठीक है, सतलज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सरदार सरोवर डैम आपको पता होना चाहिए किस नदी पे है? नर्मदा नदी पे है। ठीक है, और इसी के पास में ही हमें देखने को मिलती है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। ठीक है, ये स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो कि सरदार पटेल जी की सब ऊंची, काफ़ी ऊंची, सबसे ऊंची प्रतिमा है, 182 मीटर इसकी ऊंचाई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बाकी आप फैक्ट इसमें देख सकते हो। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओलंपिक खेलों की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी? In which year did Olympic games start? 1855, 1896, 1940 या फिर 1957। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 1896। कहाँ पे स्टार्ट हुआ? ये ग्रीस में, एथेंस शहर में स्टार्ट हुआ था, एथेंस में। ठीक है, ग्रीस एथेंस में। बात यहाँ पे आती है कि इंडिया ने कब पार्टिसिपेट इसमें करना चालू किया, तो इंडिया ने 1900 में आप बोल सकते हो, ठीक है, 1900 में पार्टिसिपेट किया था। एक ही बंदे थे, नॉर्मन प्रिचार्ड, नॉर्मन प्रिचार्ड इनका नाम था।
ठीक है, एक्चुअली हुआ क्या था 1900 में ये एंग्लो इंडियन था। एंग्लो इंडियन तो आप समझते हो ना, आधे इंग्लिश, आधा अंग्रेज और आधा इंडियन। तो 1900 में ये जो हुए थे ओलंपिक्स, ये पेरिस फ्रांस में हुए थे और उस समय ये भाई साहब घूमने गए थे वहाँ पे, तो इन्होंने सोचा चलो क्यों ना ओलंपिक खेल के निकलते हैं यहाँ से इंडिया, है ना। तो इन्होंने इस, और ये सच है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये रियलिटी है, ठीक है। तो 1900 में इन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था सिर्फ एक ही लोगों ने। तो ये कोई हम ऐसा नहीं मानते ऑफिशियल टाइप में, ऑफिशियल अगर देखें तो 1920 से पार्टिसिपेट करना स्टार्ट किया था इंडिया ने, ठीक है। और बाकी फैक्ट अगर देखें, जैसे कि काफ़ी सारी फैक्ट हैं कि पहली बार इंडिया में इंडिविजुअल मेडल किसने जीता, इंडिविजुअल गोल्ड मेडल किसने जीता, तो वो जीता अभिनव बिंद्रा ने। टोटल अभी तक 10 गोल्ड मेडल इंडिया ने जीते हैं, जिसमें 8 हमारी हॉकी टीम ने जीते हैं, 2 इंडिविजुअल कैटेगरी में मिले हैं। पहला सबसे अभिनव बिंद्रा ने जीता था शूटिंग में, दूसरा अभी जीता है जैवलिन थ्रो में किसने, नीरज चोपड़ा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। पहली विमेन, पहली महिला जिन्होंने मेडल जीता ओलंपिक्स में, वो थी कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि only Indian women to win two Olympic medal, सिर्फ एकमात्र भारतीय महिला बताइए जिन्होंने ओलंपिक में 2 मेडल अभी तक जीते हैं, तो उनका नाम क्या है, पीवी सिंधु, ठीक है। इन्होंने अभी जो लेटेस्ट टोक्यो ओलंपिक हुआ था इसमें इन्होंने जीता था ब्रॉन्ज मेडल, और उसके पहले जो रियो में ब्राज़ील में ओलंपिक हुए थे उसमें सिल्वर मेडल जीता था। कार, कैरोलिना मारिन जो खिलाड़ी थी उनके खिलाफ जो है फाइनल खेला था जिसमें कि वो हार गई थी, उसके बाद उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था, ठीक है। तो 2 मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला पीवी सिंधु है, बैडमिंटन से संबंधित है। बाकी इसके अलावा जो फैक्ट आप जो मैंने नहीं बताया इसमें लिखा हुआ वो आप देख सकते हो। चेचक के टीके का आविष्कार किसने किया था? Who invented the smallpox vaccine? Robert Koch, Edward Jenner, Funk या फिर लुइस पास्चर। सही आंसर होगा option number B, Edward Jenner, ठीक है। बाकी ऑप्शंस की अगर हम बात करें तो विटामिन का आविष्कारक फंक को माना जाता है, बैक्टीरिया का आविष्कारक लीवेनहॉक को माना जाता है, टीबी बैक्टीरिया रॉबर्ट कोच और रेबीज़ के टीके का लुइस पास्चर को। और पाश, लुइस पास्चर ने पास्चराइजेशन, ठीक है, पास्चराइजेशन आपने हो सकता है काफ़ी लोगों ने ये वर्ड पहली बार सुना हो। पास्चराइजेशन वो होता है जैसे कि अगर आपने कभी दूध वगैरह लिया हो, पैकेज्ड जो मिल्क आता है तो उसमें लिखा रहता है पास्चराइज्ड मिल्क, उसका मतलब है कि उसको हीट करके उसमें जो गंदे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको मारा जा चुका है, तो उसको बोलते हैं पास्चराइजेशन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? What is the study of birds called? Floriculture, horticulture, ornithology या फिर सीरोलॉजी। तो इसका सही आंसर है ऑर्निथो का मतलब ही होता है, ये रूट वर्ड होता है बर्ड्स का, तो सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सी होगा। फ्लोरिकल्चर की बात करें फ्लावर्स की स्टडी से रिलेटेड है। हॉर्टिकल्चर की बात करें तो गार्डनिंग वगैरह से रिलेटेड है ये, ठीक है। जैसे मैंने आपको पहले कई बार ये बता चुका हूँ कि फॉर एग्जांपल आपके घर में कोई खाली जगह पड़ी, उसमें आपने थोड़ी सब्जी वगैरह लगा दी, तो उसको हम हॉर्टिकल्चर बोलते हैं। ऑर्निथोलॉजी हमने देख लिया। Serology study of blood serum, blood में जो सीरम होता है उसकी स्टडी को हम सीरोलॉजी बोलते हैं, ठीक है।
मछली पालन को बोलते हैं पिसीकल्चर, मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर, फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर, और बाकी हमने पुष्पों के अध्ययन को एंथोलॉजी बोलते हैं, एंथोलॉजी, ठीक है, पुष्पों के अध्ययन को। निम्न में से किसका प्रयोग रक्त कैंसर का को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है? Which of the following is use to control blood cancer? Arsenic 74, uranium 235, sodium 24 या फिर कोबाल्ट 60। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कोबाल्ट 60 का यूज़ करते हैं हम ब्लड कैंसर को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। बाकी आप फैक्ट देख सकते हो। चट्टान की आयु का पता लगाने के लिए यानी एज ऑफ रॉक्स निकालने के लिए हम यूरेनियम 235 आइसोटोप का यूज़ करते हैं। बाकी हम कार्बन के फोर्टीन सी फोर्टीन का भी यूज़ करते हैं। रक्त के थक्के का पता लगाने के लिए हम सोडियम 24 का यूज़ करते हैं। और रक्त का थक्का ये हम लोग अभी आगे देखें कि विटामिन के की जिसके अंदर कमी होती है उसके अं-, उसमें जो है रक्त का थक्का नहीं जमता है, ठीक है। जिस बाकी आगे हम देखते हैं, अभी एक विटामिन से क्वेश्चन आएगा। किन तरंगों का प्रयोग कृत्रिम उपग्रह में संचार के लिए किया जाता है? Which waves are used for communication in artificial satellites? UV rays, infrared rays, radio waves या फिर नन ऑफ दी। सही आंसर होगा option number C, radio waves. अगला क्वेश्चन हमारा, मरीचिका बनाने वाली घटना किस कारण होती है? What causes the mesmerising phenomena नहीं होगा यहाँ पे, मिराज होगा, मिराज नोट कर लो आप, ठीक है, मिराज। तो मिराज के लिए कौन सा कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? पोलराइजेशन, इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन या फिर टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। तो जो मिराज, मिराज फॉर एग्जांपल इसका बेस्ट एग्जांपल है, जैसे आप बहुत जब धूप होती है, गर्मी होती है, तब आप जब कार में बैठे होते हो तो आपको आगे ऐसा लगता है रोड में पानी पड़ा हुआ है, तो उसको मिराज बोलते हैं, ठीक है। और ये मोस्टली डेजर्ट में भी मिराज देखने को मिलता है। ये होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से। इसकी वजह से एक और फिनोमेना होता है जो डायमंड आपसे पूछ लेता है, कई बार कोस्ट गार्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है कि जो हमारा डायमंड स्पार्कल करता है, जो हीरा चमकता है, वो किस कारण चमकता है, तो वो भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से ही स्पार्कल करता है। अगला क्वेश्चन हमारा fourteen number, three D film देखने के लिए किन चश्मों का प्रयोग किया जाता है? Which glasses are used to watch three D movies? Polaroid, bifocal lens, convex lens या फिर कॉनकेव लेंस। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, पोलराइड लेंस का यूज़ करते हैं। थ्री डी मूवी जब हम देखते हैं ना तो चश्मे दिए जाते हैं एक स्पेशल टाइप के, तो वो पोलराइड लेंस होते हैं। बाईफोकल लेंस का हम तब यूज़ करते हैं जब किसी को प्रेस बायोपिया हो जाता है। प्रेस बायोपिया क्या होता है? प्रेस बायोपिया वो डिजीज़ होती है जहाँ पे आदमी के लेंस में लेंस के शेप चेंज होने लगता है, आई में जो लेंस होता है उसका शेप चेंज होने लगता है due to age, age factor की वजह से, जैसे बढ़ती बढ़ती उम्र में। और बाईफोकल का मतलब क्या होता है? बाई का मतलब दो, फोकल का मतलब दोनों फोकल, यानी कि कॉन्केव भी है और कॉन्वेक्स भी है। आपने अगर एजेड लोगों के चश्मे देखे हो तो कुछ इस प्रकार होते हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पे ऐसे गोल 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 करके नीचे भी कुछ होता है, तो एक तरह से जैसे एक पार्ट हो गया कॉन्केव और एक पार्ट हो गया कॉन्वेक्स, ऐसे जो है होता है। अगला क्वेश्चन है, लाल और हरे रंग को मिलाने पर कौन सा रंग बनता है? What colour is formed when red and green colour are mixed? Grey, light blue, yellow या फिर वाइट। तो इसको सिंपल करने का तरीका आप विबग्योर याद कर लो, जो ऑर्डर होता है हमारा विबग्योर, ठीक है, विब ग्योर, ठीक है। अब इसमें बोला ग्रीन और रेड को मिक्स किया है, तो ग्रीन और रेड को मिक्स किया तो या तो हमें येलो और ऑरेंज मिलेगा। सही आंसर इसका क्योंकि ऑरेंज तो है नहीं, तो येलो है, तो ऑप्शन नंबर सी। अब जैसे मान लो आपसे बोल दे कि येलो और रेड को मिलाया तो ऑरेंज मिलेगा, आपसे बोल दे ब्लू और येलो को मिलाया है तो ग्रीन मिलेगा। ऐसे आप इसको याद रख सकते हो, बस विबग्योर आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक पायलट या वायुयान चालक द्वारा लक्ष्य को भेदने हेतु बम को गिराना होगा। To hit the target by a pilot or aeronautical, the bomb must be dropped by ahead of target, over the target, before the target, none of these. बताओ। तो इसका बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, बिफोर द टारगेट. जैसे कि मान लो ये विमान उड़ रहा है, ठीक है, ये विमान है, इस पे मारना है टारगेट पे, तो इसको यहीं पे ही बॉम्ब को ड्रॉप कर देना पड़ेगा, तब वो वहाँ जाके पहुँचेगा। क्यों? क्योंकि वो एक सर्टेन वेलोसिटी से आगे बढ़ रहा है। तो जब वो उसको छोड़ेगा, तो क्योंकि न्यूटन का फर्स्ट लॉ आप वो सारी चीज़ें पता ही होंगी, तो जब वो छोड़ेगा उस बॉम्ब को तो वो भी तो एक सर्टेन वेलोसिटी से जा रहा होगा ना उनके साथ, तो जब छोड़ेंगे तो वो भी आगे की तरफ जाएगा, और इसी वजह से पहले जो है टारगेट के हमें उसको ड्रॉप करना होगा, ठीक है। न्यूटन के गति के प्रथम नियम के अनुसार ये सारी चीज़ें होती हैं, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु को ऊपर की ओर उछाला जाता है तो जब वह महत्तम ऊंचाई पर प्रा-, प्राप्त करती है तो उसका वेग क्या होगा? If an object is thrown upwards what will be its velocity when it attains the maximum height? बहुत ईजी क्वेश्चन है, जीरो मीटर पर सेकंड। क्यों? क्योंकि हम फेंकते हैं मैक्सिमम हाइट पे क्या होता, हो जाती है, जीरो हो जाती है। क्यों? क्योंकि रुक जाता है, एक, एक, एक समय के लिए रुक जाता है और वो फिर नीचे आता है, तो टॉप मोस्ट पॉइंट पे उसकी velocity zero metre per second होगी, राइट। विटामिन के का रासायनिक नाम क्या होता है? What is the chemical name of vitamin K? Phylloquinone, retinol, tocopherol या फिर राइबोफ्लेविन। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, फिलोक्विनॉन, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया था विटामिन के की कमी हो की वजह से रक्त का जो थक्का बनता है, ब्लड क्लॉटिंग, वो नहीं होता है। और ब्लड क्लॉटिंग अगर नहीं होगा हमारे ब्लड में तो अगर कभी चोट लगी तो ब्लड बहता जाएगा, बहता जाएगा और जो है ये काफ़ी डेडली भी हो सकता है, आदमी की डेथ भी हो सकती है। रेटिनॉल की अगर हम बात करें, विटामिन ए का केमिकल नाम है। टोकोफेरॉल की बात करें, विटामिन ई का केमिकल नेम है। और राइबोफ्लेविन की अगर हम बात करें तो ये विटामिन बी वन का नाम है, ठीक है। अग-, अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, आपने देख लिया राइबोफ्लेविन आपका, हाँ बी टू का नाम है, ठीक है। विटामिन बी वन की अगर बात करें तो वो आपका थायमीन होता है, ठीक है। विटामिन बी, बी वन का नाम होता है थायमीन, बी टू का होता है राइबोफ्लेविन और विटामिन बी थ्री का होता है नाइसिन, ठीक है। अगला है, सबसे कठोर धातु कौन सी होती है? Which is the hardest metal? Chromium, lithium, osmium, फिर पोटेशियम। अब यहाँ पे हार्डेस्ट पूछ रहा है तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, क्रोमियम। ऑस्मियम की अगर बात करें, इसकी डेंसिटी सबसे ज़्यादा होता है, यानी इसका मतलब है इसका भार सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ऑस-, ऑस्मियम अगर आपसे पूछ ले कि सबसे डेंस, डेंसर मटेरियल कौन सा है तो आंसर होगा ऑस्मियम। और सबसे लाइटेस्ट मेटल की बात करें तो वो है लिथियम, सबसे हल्की धातु लिथियम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उच्चतम ऊर्जा किस रंग के प्रकाश में होती है? Which colour of light has the highest energy, black, blue, red या फिर नन ऑफ these. तो देखो जिसका फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होगा ना, या फिर बात करूँ जिसका वेवलेंथ सबसे कम होगा, जिसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगा, उसका एनर्जी सबसे ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि एनर्जी का फॉर्मूला होता है एच न्यू, जहाँ पे न्यू फ्रीक्वेंसी है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ना, फ्रीक्वेंसी एनर्जी का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतना ज़्यादा एनर्जी होगी। या फिर इसको हम is equal to H C upon lambda भी लिखते हैं, क्योंकि न्यू को हम सी अपॉन लैम्डा लिख सकते हैं। तो यानी जिसका इसका मतलब है लैम्डा जितना कम होगा, तरंग दैर्ध्य जितनी कम होगी, एनर्जी उतनी ज़्यादा होगी। तो इसका आंसर क्या होगा? इसमें से सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी होगी? जो गिवन ऑप्शन है ब्लू की, तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। तो हमारे बीस क्वेश्चंस खत्म होते हैं। आपका स्कोर कितना है वो आप कमेंट में बताओ ट्वेंटी में, और वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना ताकि आपको इन फ्यूचर जो भी वीडियोज़ आए उनके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए। धन्यवाद।